हेलो मैं शाहुल जॉन आज मैं आपको बढ़ाऊंगा कि पारंपरिक सुरक्षा या भारी सुरक्षा की विभिन विशेस्ता के बारे में बताऊंगा जो कि पॉलिटिकल साइंस की फरस्ट बुक के सैवंध चैप्टर जिसका नाम है समकालिन विश्व में सुरक्षा का एक पारंपरिक सुरक्षा का संबंद प्राचिन काल में की जाने वाली सुरक्षा विवस्ता से लिया जाता है याने कि जो पुराने समय में सुरक्षा की जाती थी उससे संबंदित है पारंपरिक सुरक्षा पारंपरिक सुरक्षा का संबंद भारी युद और खत्रों से होता ह कि कोई भारत के लिए भारत के लिए भारत के लिए भारत के लिए पाकिस्तान भारत देश पर आक्मेंड ना कर दे तो ये आता है पारमपरिक सुरक्षा है पारमपरिक सुरक्षा के अंतरगत एक देश को दूसरे देश के युद्ध की संभावना केवल सेना से होती है कि कोई दूसरा देश, यानि कि भारत के दूसरे देश को है भारी देश, पाकिस्तान हो गया, श्रेलंका हो गया, ये सारे देश उसके भार के देश हैं, कि उस पर आकरमेंट ना कर दें, तो उससे बचने के लिए पारंपरिक सुरक्षा जरूरी होती है, क्योंकि पारंपरिक प्राचिनकाल के समय में हत्यारों का विकास नहीं हुआ था इसलिए स्थैनिक युदों की संभावन अधिकतर बनी रहती है पहले के समय में हत्यार तो थे नहीं तो अब किस से खत्रा रहता है स्थैनिक युदों से कि स्थैनिक द्वारा आकर्मन ना कर दिया जाए जो हमें खत्रा है उसे पारम पर एक शुरक्षा कहा जाता है या बहारी शुरक्षा कहा जाता है पारम पर एक शुरक्षा के अंत्रगत केवल तीन बातों पर ध्यान दिया जाता है वो तीन बात यह है या तो समर्पन कर दिया जाए याने स्रेंडर कर दिया जाए कि हम हार आकर्मिनकारी राष्ट्र को युद में हरा दिया जाए तीसरा विकल्ब या आप्शन ये है कि जो जिस देश पर आकर्मिन कर रहा है तो उस देश को हरा दिया जाए या तो ये कोश्चन भी एक्जाम के ड्रिश्टी से बहुत इंपॉर्णन कोश्चन है अब आप मेरी बाहर त्यारत्यवस्ता और वेर वी शुट इन्वैस्ट आर्मिनी को अमजान शॉप क्लोजर फिलिप कार्ट पर खरीच सकते हैं